आज की क्लास में हम देखेंगे ऑटो कैड में एनोटेशन टूल्स के बारे में। एनोटेशन टूल्स में सबसे पहली चीज़ आती है क्या? टेक्स्ट। जैसे कुछ आपको लिखना है, जैसे रूम लिखना है, बेडरूम लिखना है, या आप सर्कल बना रहे हैं, सर्कल, रेक्टेंगल, या कोई डाटा फिल करना है आपको ड्राइंग के साथ, तो उसके लिए हम टेक्स्ट का यूज़ करते हैं। तो आप टेक्स्ट पे जाएंगे, टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और सेलेक्ट करेंगे उस एरिया को जिस एरिया में आपको टेक्स्ट लिखना है। ऐसे आप ड्रैग करके सेलेक्ट कर लेंगे और जो भी लिखना है आपको, जैसे रूम लिखना है, बेडरूम लिखना है, जो भी कुछ लिखना है वो आप लिख सकते हैं। तो रूम आप टाइप कर लीजिए, ये रूम आपका लिखा गया, ठीक है। या कुछ और भी टाइप लिखना चाहते हैं तो आप यहाँ टेक्स्ट में जाइए और उस एरिया को सेलेक्ट करिए और आप इस पर क्या करते जाएंगे, लिखते चले जाइए। आप टाइप करेंगे तो आपका ये लिखता चला जाएगा। तो इसको हम क्या बोलते हैं, टेक्स्ट बोलते हैं। टेक्स्ट में अगर कुछ एडिटिंग करनी है, जैसे आपने ये लिख लिया, इसमें कुछ कलर देना है तो आप इसको सेलेक्ट करिए और यहाँ से आप इसको कलर दे सकते हैं। आप जो भी कलर देना चाहते हैं वो कलर दे सकते हैं, ठीक है। बोल्ड करना है, इटैलिक करना है, रेगुलर करना है या फॉन्ट चेंज करना है, तो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। तो आप यहाँ से इसकी फॉन्ट को भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। और इसकी साइज़ अगर आपको बढ़ानी है तो यहाँ पे आप सेलेक्ट करिए और यहाँ से फॉन्ट की साइज़ कितना डालने हैं, मान लो हमने थ्री का डाल दिया या फोर का डाल दिया, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, टेक्स्ट की जो साइज़ है वो बड़ी हो जाएगी, ठीक है। तो ये आपका टेक्स्ट टूल्स था। इसके बाद आता है डायमेंशन। डायमेंशन में क्या होता है, जैसे मान लीजिए कोई भी हमने ऑब्जेक्ट बनाया, रेक्टेंगल बनाया या लाइन बनाया, तो उसके लिए आप यहाँ पे डायमेंशन देखेंगे। तो डायमेंशन के लिए आप क्लिक करेंगे, डायमेंशन पे क्लिक किया हमने और जहाँ भी आपको जहाँ से जहाँ तक की वैल्यू लेनी है उसको आप सेलेक्ट कर लीजिए। मान लीजिए हम इस पॉइंट से और लास्ट वाले पॉइंट तक का डिस्टेंस जानना है तो आप यहाँ से इसको डायमेंशन दिखा सकते हैं। तो ये होता है हमारा क्या, डायमेंशन। डायमेंशन का साइज़ बहुत छोटा आ रहा है तो इसको बढ़ाने के लिए हम क्या करेंगे, कमांड आप टाइप करिएगा डी, डी प्रेस करिए और एंटर करिएगा। डायमेंशन सेटिंग आता है, ये आपका डायमेंशन स्टाइल। मॉडिफाई में जाएंगे, जो ओपन होगा आपको यहाँ टेक्स्ट दिया है, टेक्स्ट का कलर अगर आपको चेंज करना है तो टेक्स्ट का कलर चेंज कर लीजिए और टेक्स्ट की हाइट बढ़ा के आप टू या थ्री का रख लीजिए, जितना आपको यूज़ करना हो। ओके कर देंगे और इसको सेट करेंट कर देंगे और इसको क्लोज कर देंगे हम, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये देखिए इसके साइज़ बढ़ गए, ठीक है। तो ये आपका डायमेंशन सेटिंग होता है। तो काम करने से पहले सबसे डायमेंशन सेटिंग आप कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद आता है हमारा यहाँ पे अलग-अलग और भी सारे डायमेंशन के लिए टूल्स दिए हुए हैं। तो ये दिया है लीनियर। लीनियर क्या करता है, किसी लाइन के दो पॉइंट के बीच डिस्टेंस निकालनी हो तो उसके लिए हम लीनियर का यूज़ करते हैं। तो लीनियर पे क्लिक करेंगे, फर्स्ट पॉइंट हमने यहाँ ले लिया, सेकंड पॉइंट आप जहाँ क्लिक करेंगे वहाँ तक की वैल्यू ये बता देगा। इसको हम लीनियर टूल्स कहते हैं। नेक्स्ट क्या आता है हमारा, नेक्स्ट आता है एलाइन। किसी भी तिरछी लाइन को हम निकालने, यानी कि इंक्लाइंड लाइन को हमने बनाया हो उसका डिस्टेंस हम जानना चाह रहे हों तो उसके लिए हम क्या करते हैं, एलाइन टूल का यूज़ करते हैं। जैसे आपको यहाँ पे जाएंगे, एरो पे क्लिक करिएगा, ये अलाइन टूल है, क्लिक करेंगे और इसमें फर्स्ट पॉइंट सेलेक्ट करिए, लास्ट पॉइंट इसका सेलेक्ट करिए और यहाँ पे आप दिखा देगा कि आपको इंक्लाइंड लाइन की डिस्टेंस कितनी टोटल आती है। इसके बाद आता है हमारा क्या, एंगुलर।
एंगुलर क्या होता है, दो लाइनों के बीच का एंगल जानना हो तो एंगुलर पे क्लिक करिए आप, सेलेक्ट करिए फर्स्ट लाइन और ये सेकंड लाइन, और देखिए यहाँ पे ये एंगल आपको शो कर देगा। नेक्स्ट क्या आता है हमारा, नेक्स्ट आता है आर्क लेंथ। तो आर्क लेंथ के लिए आपको सबसे पहले आर्क बनाना होगा। तो आर्क कैसे बनता है, आर्क आप यहाँ दिया हुआ है आपको, तो आर्क पे क्लिक करिए, फर्स्ट पॉइंट, सेकंड पॉइंट और थर्ड पॉइंट के थ्रू बना लीजिए। इसका डिस्टेंस आप जानना चाहते हैं कितना है, आप क्लिक करिए, ये दिया है आर्क लेंथ, क्लिक करिएगा, इसको सेलेक्ट करिएगा और ये बता देगा आपका क्या आर्क की लंबाई कितनी है, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका क्या, रेडियस आता है। कोई सर्कल बनाए हैं उसका रेडियस का आप डायमीटर जानना चाहते हैं या रेडियस जानना चाहते हैं तो उसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ रेडियस टूल्स को हम यूज़ करेंगे। यहाँ पे जाएंगे, ये आपको रेडियस टूल्स दिया हुआ, रेडियस पे क्लिक करेंगे, सेलेक्ट करेंगे इसको और ये आपका रेडियस बता देगा। डायमीटर अगर जानना है तो आप क्लिक करिए इसी पे एरो पे और फिर यहाँ डायमीटर दिया है, क्लिक करेंगे, सेलेक्ट करेंगे इसको और ये आपको फाइव बताएगा, यानी कि ये diameter twenty six point seven two eight six है और ये fifty three point four five seven two है, ठीक है। तो ये फाइव मतलब डायमीटर और आर मतलब रेडियस होता है, ठीक है। इसके बाद आता है लीडर। लीडर क्या चीज़ है, लीडर है जैसे किसी चीज़ को टैग करते हुए कुछ लिखना है तो उसके लिए हम लीडर का यूज़ करते हैं। तो लीडर पे क्लिक करेंगे, सेलेक्ट ऑब्जेक्ट करेंगे और बेस पॉइंट सेलेक्ट करेंगे और इसका कुछ नाम डाल सकते हैं, जो भी नाम आपको देना है उस नाम से आप इसको दिखा सकते हैं। इसका डायमेंशन बहुत छोटा आ रहा है तो इसको आप सेलेक्ट करिए, यानी कि हाइट टेक्स्ट का बहुत छोटा है तो आप इसको ऐसा सेलेक्ट कर लीजिए ड्रैग करके और यहाँ से इसको वैल्यू दे दीजिए आप और ये देखिए आपका इंक्रीज़ हो जाएगा साइज़। अब हमको ये दिखने लगा कि हाँ हमने कुछ लिखा हुआ है, ठीक है। इसके बाद आता है टेबल। अगर हमको टेबल बनाना हो कहीं कोई डाटा मेंटेन करने के लिए या टाइटल बार बनाने के लिए तो आप यहाँ टेबल पे क्लिक करिएगा, ठीक है, और ये आपको क्या करेगा, टेबल, टेबल बनाने के लिए देगा ऑप्शन, ठीक है। ये हो गया, ओपन हो रहा है, ये ओपन हो गया। यहाँ रो कॉलम आपको दिया हुआ है, कॉलम कितना दिया हुआ है, फाइव दिया है, रो की हाइट दी हुई है, ठीक है। तो जितना भी आपको कॉलम देना है वो कॉलम दे सकते हैं, यहाँ रो बढ़ा सकते हैं। मान लो हम फाइव और सेवन या फोर कर रख लेते हैं और इसको ओके कर देंगे और अब ड्रॉ करेंगे, बनाएंगे तो ये आपका टेबल बन के आ गया, ठीक है। इसमें कुछ लिखना है तो आप क्या करिए, कर्सर पे देखिए ये आपको आ गया और इस पर डायरेक्टली आप डबल क्लिक करेंगे तो आप उस इस टेबल में लिख सकते हैं जो भी कुछ लिखना है, ठीक है। ठीक, अब इसमें जो कुछ भी लिखना है, मान लीजिए हमको एजुकेशन लिखना है, एजुकेशन आप लिख सकते हैं, ठीक है। और इसको ऐसे क्लिक कर देंगे, ये आपका बन गया क्या, एजुकेशन। इसको हम क्या कहते हैं, टेबल कहते हैं। तो ये एनोटेशन के टूल्स थे जो हम हमको अपने ड्राइंग में उसके डायमेंशन को शो करने में हेल्प करेंगे। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें।